ए साया जी, ए साया जी, ए साया जी, आपके पास कोई क्रीम है जो काले को गोरा बना दे? का बेबी जी, आप तो नीचे से उपर तक ऐसे ही इतनी गोरी हैं अरे, भले ही हमारा पूरा देहिया गोरा है, लेकिन असली चीज काला है है लो फ्रेंस एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे हिंदी बैप स्रीज के बारे में जिनमें कई सारे इंटिवेंट सीन हैं यानि कि हमें इन बैप स्रीज में कई सारे गर्मगरम सीन देखने को मिल जाएंगे ले एक लड़का एक लड़की के पेट पे फुट्टे से मार रहा है गर्मी बहुत ही जादा है ना तो मारा गर्मी बढ़ता ही जा रहा है आपको नहीं लग रहा है नमबर वन डार्क डिजायर कहानी की सुरुवात होती है एक साधी सुधा महिला से जो की एक स्ट्रेंजर से मिलती है और उन दोनों के बीच प्यार हो जाता है लेकिन ये प्यार बात में क्या रूप लेती है यही दिखाई जाएगी इस कंप्लेट सीरिज में बैप स्रीज जिने भी होट सीन देखना बहुत ज्यादा पसंद है उनके लिए ये बेस्ट बैप स्रीज है नमबर टू पर है सेर साह दोस्तों इस बे मूबी के अगर हम बात करें तो एक कंप्लेट मूबी आपके दिल को छू जाने वाली है बे मूबी बेस्ट है वार एंड ड्रामा एक आते हैं और वह अकेले ही अपने साहस का परदासन इस वार में किस तरह से करते हैं यही सारी चीजे दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कंप्लेट बे मूबी में मूबी की स्टोरी लाइन वन आप दे बेस्ट है इवेन इस कंप्लेट मूबी को आपके सामने बखुबी आपके जाएगी अपने इस वार में जाने का मौका में तुछ अरे हनो मार गटके वापस जाजी गासु और फिकर नगर जानी जिते रंदर लहरा कराओन नहीं तो उसमें लिपट के आओन लेकर आओं जरूरा है अगली बार लोट तो कहला है तो बस मेरे ले आना नमबर तीन पर है वाई देही दोस्तो ए बैफ सरीज उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है जो की सीरियल क्लीन और मिस्टरियस बैफ सरीज देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं कम्पिलिट बैफ स्रीज में एक मडर मिस्टरी की केस को सॉल करने की कोशिस की जाएगी और लाज टक एक केस सॉल होने के बाद आपके सामने कौन सी मिस्टरी रिबील होती है ये तो आपको इस बैफ स्रीज को देखने के बाद ही पता चलने वाली है बैप सरीज को रिलिज किया गया है अबेक्स प्लियर पर और इसे IMDB रेटिंग देती है 10 में से 5.2 की